हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सभी? I hope आप सभी अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, आज हम सीखने वाले हैं नायरा नायरा स्टाइल kurti. आज हम सीखने वाले हैं उसकी कटिंग और stitching. तो पूरी आपको कटिंग और stitching बताने वाली हूँ, वीडियो अच्छे से आप पूरा देखिएगा। और ये मैंने कॉटन फैब्रिक लिया है जो कि ढाई मीटर है और इसका जो बॉर्डर है साइड पे, एक साइड पे है दूसरी साइड पे नहीं है, उसको मैं निकाल लेती हूँ। अब हमने अपर पार्ट की कटिंग करनी है, तो मैंने फोर फोल्ड करके ये कपड़ा रख लिया है। मेरा ये चौड़ाई में ही पूरा आ गया। अगर चौड़ाई में पूरा ना आए तो आप लंबाई में दो लेंथ जो है इसकी कट कर सकते हो। तो 16 इंच मैंने इसकी लेंथ रखी है और तीरा मैंने सेवन इंच रखा है और आर्म होल के लिए सेवन इंच पे निशान लगाया है और ब्रेस्ट का चौथा हिस्सा प्लस दो इंच मार्जिन के लिए। और सेम इसी तरीके से कमर का भी हमने कमर का चौथा प्लस दो इंच मार्जिन के लिए रखा है। अब ये देखिए यहाँ पे डेढ़ इंच का निशान लगा के मैंने गोलाई लगा ली है। अब फ्रंट वाला तीरा हम कट कर लेंगे तो बैक साइड को मैंने एक पीछे को एक इंच का निशान लगा के फ्रंट की भी कटिंग मैंने दे ली है। और यहाँ से हमने आधे इंच की ये देखिए कमर से गुलाई दे लेनी है यहाँ से थोड़ी सी। अब इसकी कटिंग कर लेंगे। तो ये अपर पार्ट की कटिंग हो चुकी है। तीरे को भी डाउन कर लेंगे आधा इंच। ये देखिए तो अपर पार्ट की कटिंग हमने कर ली है। अब नीचे वाले पार्ट को हमने फोर फोल्ड करके रख लिया है। दो लेंथ इसकी जो मुझे चाहिए वो मैंने रख ली है। अब जितनी भी आपको लेंथ चाहिए उसमें से आप सिक्सटीन इंच जो है माइनस कर दीजिए और नीचे फोल्ड करने के लिए मार्जिन के लिए दो इंच प्लस कर लीजिए। तो अपर पार्ट को हमने माइनस कर लेना है और नीचे मार्जिन के लिए जो है दो इंच मैंने प्लस कर लिया है। तो ये नीचे वाला पार्ट भी हमारा कटिंग हो चुका है, दोनों पार्ट जो हैं। तो ये देखिए यहाँ से ऐसे चुन्नट आएगी और साइड से ओपन रहेगा, हाई स्लिट होंगे इसके, बड़े स्लिट वाली ये kurti हम बनाएंगे। तो सबसे पहले हमने फ्रंट वाले साइड पे ये जो कटिंग निशान लगाया है उसकी कटिंग कर लेनी है। अब हमने गला तैयार करना है। तो बुकरम पे मैं गला तैयार करके, तो ये देखिए मैंने जैसे कि आपके पास भी कोई छोटे छोटे पीस बुकरम के बच जाते हैं तो उनको जोड़ के भी आप यूज़ कर सकते हो। तो मैंने काफ़ी सारे पीस जो हैं तीन चार पीस को जोड़ा है। अब मैंने बुकरम को डबल करके रखा है। तो मैंने साढ़े तीन इंच चौड़ा लिया है गला, साढ़े तीन चार इंच जितना भी आपको चाहिए आप ले सकते हो। और सेवन इंच मैंने डीप रखा है। और यहाँ से गुलाई दे के बुकरम पे गले को कट करके और कपड़े पे ये देखिए अटैच कर लिया मैंने। अब गले को हमने ये देखिए सेंटर में रखते हुए साइड से सिलाई लगा लेनी है। तो गला मैंने रेडी कर लिया है।
अब हमने अपर पार्ट का जो है बिल्कुल सेंटर पे एक निशान लगाना है। तो ये मैंने कट लगा लिया है। अब आगे जो हम इस पे डिज़ाइन बनाएंगे ना, वो हम रेडी करेंगे। तो उसके लिए मैंने जितनी हमारी अपर पार्ट की लेंथ है उतनी लेंथ का एक कपड़ा ले लिया है, सिक्सटीन इंच का। दो कपड़े हैं और साढ़े सात इंच जो है इन दोनों की चौड़ाई है और लंबाई जो है अपर पार्ट जितनी लेंथ रखेंगे। अब यहाँ से हमने इसके गले की कटिंग करनी है। तो गला मैंने साढ़े तीन इंच पे निशान लगाया, ये देखिए, और ऐसे हमने गले की कटिंग कर लेनी है। ये देखिए, तो ये गले की कटिंग हो गई। अब मैंने ना डोरी पहले से ही रेडी करके रखी है, तो वो डोरी हम इस पे लगाएंगे। आप देखिए कहाँ से हमने इसको स्टिच करना है। ये डोरी मैंने बना ली है। अब नीचे से हम इसको स्टिच करना शुरू करेंगे। ये देखिए, जूम करके मैं आपको दिखाती हूँ, अच्छे से आप देख लीजिएगा। और यहाँ पे अब हमने डोरी को रखना है अंदर वाली साइड को। ये देखिए, यहाँ से डोरी को रख के अच्छे से हमने पक्का कर लेना है। डोरी को बिल्कुल अंदर वाली साइड को कर देंगे, ये देखिए, क्योंकि ऊपर से हमने सिलाई लगानी है नीचे को, तो डोरी का आपने ध्यान रखना है। यहाँ से अच्छे से पक्का करते हुए ये देखिए, ऐसे हमने गले पे सिलाई लगा लेनी है। अब दूसरी साइड पे भी दूसरी डोरी को दूसरी साइड पे रख लेंगे। ये देखिए ऐसे, तो ये डिज़ाइन काफ़ी सुंदर बनेगा। और यहाँ से फिर से पक्का कर लेंगे और सिलाई हम नीचे को ले आएंगे। ये देखिए, दो तीन बार मशीन को चला के हमने अच्छे से लॉक कर लेना है। अब नीचे तक हम सिलाई को कंप्लीट कर लेंगे। तो ये सिलाई हमने लगा ली है। अब हम इसको सीधा करेंगे। गले में हमने छोटे-छोटे से नोचेस लगा लेने हैं ताकि गला हमारा आसानी से टर्न हो सके और इसकी शेप अच्छी आए। ये देखिए, तो डोरी को खींचते हुए ये देखिए, ये हमारा पैटर्न बन गया। जो फ्रंट वाला साइड पे हम लगाएंगे वो हमने पैटर्न रेडी कर लिया है। अब हम इस पे लेस लगाएंगे। तो वाइट कलर की मैं लेस लगा रही हूँ यहाँ पे। तो ये देखिए, ऐसे हमने लेस को लगाते जाना है ऊपर तक, जहाँ तक कि हमने डोरी लगाई है। ये देखिए, यहाँ से अब इसको मोड़ते हुए लेस को गले पे लगा के और दूसरी साइड पे नीचे तक हम ऐसे ही ले जाएंगे।
तो ये लेस लगा के मैंने आगे वाला फ्रंट वाला जो पैटर्न है रेडी कर लिया है। अब इसका सेंटर पे एक निशान लगाया है और जो अपर पार्ट का हमने जो ये चोली वाला पार्ट है, इस पे भी ये देखिए एक निशान लगा लिया है। अब बिल्कुल सेंटर पे रखते हुए हमने नीचे से एक सिलाई लगा लेनी है। ये देखिए इसको हमने जोड़ लिया है। ये देखिए ऐसे ऊपर को आएगा, ये डोरी पीछे को आएगी बांधने के लिए। अब नीचे वाली साइड से ना ऊपर से मैंने 11 इंच पे निशान लगा के कपड़े को 11 इंच तक जो है ऊपर से 11 इंच पे निशान लगा के नीचे से मैं इसको स्टिच कर लूँगी, बाकी हम इसको ओपन ही रहने देंगे। ये देखिए तो इतना इतना मैंने स्टिच कर लिया और बीच में बाद में इसमें बटन लगेंगे। तो बैक वाला गला भी मैंने बना लिया है। अब हम तीरे को ज्वाइंट कर लेंगे, फ्रंट वाला और बैक वाला दोनों गले हमने रेडी कर लिए हैं। तो तीरे को देखो हमने कैसे जोड़ना है। पीछे वाला जो ये देखिए पीस है उसको आगे वाले पे ऐसे चढ़ा के रखना है ओवरलैप करके, फिर हमने तीरे की सिलाई लगानी है। तो ऐसे ही अगर आप तीरा जोड़ोगे ना तो आपके तीरे की फिनिशिंग बहुत अच्छी आएगी। ये देखिए दिखा देती हूँ आपको, आपने ऐसे ही तीरे को जोड़ना है। अब हमने फिटिंग की जो है निशान लगाया है उस पर हमने सिलाई लगा लेनी है। जितना भी आपका फिटिंग का नाप है उस पर सिलाई लगा लीजिए दोनों साइड पे। तो ये देखिए फिटिंग वाला सिलाई हमने लगा ली है। अब हमने नीचे वाला पार्ट जो है वो तैयार करना है। तो पहले जो नीचे वाला पार्ट है ना उसके दोनों साइड पे हम सिलाइयाँ लगा लेंगे। जो हमारे स्लिट आएंगे ना, ये देखिए इस साइड पे भी और दूसरी साइड पे भी सिलाई लगा लेंगे। और मैंने दोनों साइड पे ये देखो एक निशान लगा लिया सेंटर में। इसको हम सीधा कर लेंगे और जितना भी हमारा ये कमर का नाप है, जितना भी कमर का नाप है, इतना ही हमने चुन्नट डाल के इस कपड़े को रेडी करना है। इस पर प्लीट्स डालने हैं हमने छोटे छोटे, ये देखिए ऐसे करके प्लीट्स डालेंगे। जितना भी इसका आ, कमर जैसे थर्टी टू है या थर्टी थ्री है, उतना ही आपने प्लीट्स डाल के इस कपड़े को रेडी करना है। तो साइड पे मैंने ये देखिए बॉर्डर लगा लिया है, दोनों साइड पे बॉर्डर मैंने लगा लिया है, आगे वाली साइड पे भी और पीछे वाली साइड पे भी। तो ये हमारे स्लिट आएंगे, स्लिट पे बॉर्डर आएगा। तो ये देखिए प्लेट्स हम आपने बराबर बराबर करके प्लेट्स डाल लेने हैं। ये देखिए तो ये दोनों पीस पे मैं डाल लेती हूँ, पहले रेडी कर लेती हूँ। फिर अपर पार्ट के साथ हमने इसको कैसे जोड़ना है वो मैं आपको दिखाती हूँ। तो ये देखिए अपर पार्ट को लेंगे, ये देखिए तो साइड से हमने ये देखिए यहाँ से जोड़ना शुरू करना है, जो साइड वाली हमारी कमर की सिलाई है उसके साथ हमने बिल्कुल ये देखिए रखना है इसको, नीचे वाले पार्ट को, ये देखिए सिलाई के साथ बिल्कुल। और इसको हमने ये देखिए यहाँ से पक्का करते हुए आगे तक हम इसको स्टिच कर देंगे। और अगर आप ज़्यादा लंबे स्लिट नहीं डालना चाहते, आपको थोड़े छोटे डालने हैं, तो उसका भी मैं तरीका आपको बताऊंगी आगे, वीडियो में पूरा देखिएगा आप। अगर आप हाई स्लिट नहीं डालना चाहते, थोड़ा सा कमर के नीचे डालना चाहते हैं स्लिट, तो उनको हम कैसे बंद करेंगे वो भी मैं आपको दिखाऊंगी। तो ये देखिए एक सिलाई, ये एक पार्ट हमने जोड़ लिया, ये देखिए। अब ऐसे ही सेम यहीं से ही बिल्कुल साथ साथ में हमने दूसरे को भी ये देखिए यहाँ से स्टिच कर लेना है। तो ये हमने दूसरा पीस जो है वो भी रख लिया है, उसको भी हम स्टिच कर देंगे। तो ये नायरा स्टाइल kurti जो है ना आजकल काफ़ी ट्रेंड में है, बहुत इसका ट्रेंड है। तो बहुत सारे इसके डिज़ाइन हैं। आज मैंने आपको सिंपल सा ये डिज़ाइन जो है आज बताया है, तो आप ज़रूर बताइएगा कि आपको कैसा लगा। ये बहुत ही आसान है स्टिच करने में और इसकी कटिंग भी बहुत ही इजी है, तो आप आसानी से इसकी कटिंग और stitching जो है कर सकते हो। तो ये देखिए अपर पार्ट को हमने नीचे वाले ये देखिए यहाँ से जोड़ लिया है। तो ये देखिए इसके स्लिट काफ़ी हाई आएंगे। अगर आप इतने बड़े स्लिट नहीं डालना चाहते, ये देखिए मैं आपको दिखा देती हूँ, क्योंकि स्लिट काफ़ी बड़े हुए हैं। अगर कोई जैसे बड़े स्लिट नहीं डालना चाहता, थोड़े से बंद करना चाहते हैं, तो ये देखिए एक मैंने निशान लगा लिया। जितने भी आपको स्लिट चाहिए ना उस पर आप निशान लगा लीजिए। थोड़ा सा ज़्यादा छोटे इसके स्लिट जो हैं अच्छे नहीं लगते हैं, लेकिन थोड़ा सा अगर आप छोटा करना चाहते हो ना तो ऐसे आप एक्स्ट्रा कपड़ा रखिए नीचे, ये देखिए, और ऊपर से सिलाई लगा दीजिए और ये स्लिट जो है आपका थोड़ा सा छोटा हो जाएगा, जितना भी आप करना चाहते हो। बारह या तेरह इंच पे जैसे आप रखना चाहते हो ना उस पे आप रख सकते हो। तो ये देखिए एक्स्ट्रा कपड़ा लगा के पूरा बराबर से करके हमने दोनों जो बॉर्डर हैं उनको अच्छे से बराबर करके, और यहाँ से हमने ये देखिए दो तीन बार मशीन को चलाते हुए ये देखिए यहाँ से पक्का करके और पीछे को सिलाई को फिर मोड़ के हम ले जाएंगे, क्योंकि जिनका ये सूट है स्टिच कर रही हूँ मैं, ये मेरे किसी क्लाइंट का सूट है, तो उनको ज़्यादा हाई स्लिट नहीं चाहिए, इसीलिए मैंने थोड़े से स्लिट को इसको छोटा कर दिया। ऐसे ही मैं दूसरी साइड से भी कर लूँगी।
तो ये देखिए स्लिट मैंने छोटे कर लिए हैं। अब हमने बाजू को रेडी करना है और बाजू को अटैच करना है। और नीचे जो ये देखिए घेरा है, नीचे वाली साइड से भी हमने ऐसे फोल्ड कर लेना है एक बारीक सी सिलाई लगाते हुए। दोनों पल्लों पे हमने सिलाई लगा लेनी है नीचे वाली साइड से। तो इस पर आपको तुरपाई करने की ज़रूरत नहीं है, आप सिलाई लगा सकते हैं। तो ये देखिए दोनों साइड पे मैंने सिलाई लगा ली है। और ये kurti हमारी ये देखिए कितनी प्यारी लग रही है। और ये जो मैंने फ्रंट पे कपड़ा लगाया है ना, ऐसा इसका प्लाजो है। तो बाजू पे नीचे मैं इलास्टिक डालूँगी तो जितनी भी आपके बाजू की मोरी है उसी हिसाब से आप इलास्टिक ले लीजिए। अब बारीक बारीक सा मैंने फ़ोल्ड कर लिया है, इसमें मैं बीच में इलास्टिक पिरो दूँगी। तो जितनी भी चौड़ाई है आपके इलास्टिक की उसी हिसाब से आप कपड़े को फोल्ड कर लीजिए। अब सेफ्टी पिन में ये देखिए इलास्टिक को अड़ाऊँगी और इसमें जो हमने एक नेफा सा बनाया है, कपड़ा फोल्ड किया है, इसमें हमने इलास्टिक को डाल देना है। तो ये इलास्टिक वाली बाजू देखने में भी बहुत सुंदर लगती है और बनाने में तो ये बहुत ही आसान है। तो आप इसको इजीली बना सकते हो और इसका लुक जो है ना, लुक वाइज भी काफ़ी अच्छी लगती है। तो ये देखिए इलास्टिक मैंने डाल लिया है, जितना भी आपके बाजू का नाप है उसी हिसाब से आप इलास्टिक डाल लीजिए। अब मैं जितना भी नाप है उसी के हिसाब से मैंने बाजू को स्टिच कर लिया है और बाजू को अटैच कर लिया है। तो ये देखिए kurti हमारी बनके रेडी हो गई और आगे वाली साइड पे मैंने वाइट कलर के पर्ल लगा दिए क्योंकि वाइट हमने लेस लगाई है। तो आप ज़रूर बताइएगा कि आपको वीडियो कैसा लगा और वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। और फ्रेंड्स आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.